वाटसेप को लगा है 213 करोड का एक पनल्टी का जटका आखिर वाटसेप ऐसा क्या कर रही है जिससे आपका डेटा आपकी प्रैवसी को सेंध लग सकती है आपके कॉंटेक्स आपकी इंफोर्मेशन क्या वो बुजनसमेन को बेच रही है कुछ ऐसे ही संकेत मिले है CCI को और इसलिए उन्होंने लगाई है मेटा की उपर एक पनल्टी मेटा असल में वो कंपनी है जो ओन करती है वाटसेप को और ये पनल्टी कोई छोटी मोटी नहीं 233 करोड रुपे की है और ये क्यों लगी है क्या इसके माइन है आपके और मेरे लिए क्यों ये बहुत अच्छा क कदम है और अब मेटा क्या करने वाली है असल में मेटा है क्या CCI है क्या इन सभी चीजों को जानते हैं ध्यान से देखे इस वीडियो को वेलकम टू ज्यानकोश 2021 से चला रहा है एक केस जिसमें की Competition Commission अफ इंडिया ने WhatsApp की Privacy Policy के खिलाफ एक जाज शुरू किये जाज ऐसी कि जहां देखा जाने लग गया था कि WhatsApp जो आपका डेटा है जब भी आप किसी एप को इंस्टॉल करते हैं उसके पाद एक Privacy Settings होती है कि I agree to this and this और हर अपडेट के बाद आप देखोगे कुछ कुछ चेंजिस आते हैं 2021 में इनोंने एक Change किया उस Change के बाद इनों ये बोला कि अपने Data को जो आपके Contact का Data या आपकी Gallery का Access जो इनको मिलता है किसी भी आपको आपको कुछ Permission देते हैं उनमें से आप उसको App का Permission दे देते हैं, Contacts का देते हैं तो ये 2021 के Update जब आई उसको अगर आपने Yes कहा है तो उसके बाद ये आपका Data Share करने लगे आप Facebook और Facebook के बाद की Units के साथ यानि आप यूज कर रहे हैं WhatsApp लेकिन आपका Facebook अकाउंट हो या ना हो आपका Data Facebook तक भी पहुँच रहा है ये CCI ने पाया इ उनसे पूछ के Permission ली गए और ये Business Basic एक नियम के हसाब से कर रहे हैं कुछ इसमें गलत नहीं कर रहे हैं क्या कहानी आई ये तो देखे वाटसेप और CCI का मामला असल में बहुत पुराना है 2021 से चला आ रहा है अब 25 मिलिन या राउंड 213 करोड का जो फाइन है उसकी वज़ में आते हैं Meta के अंदर ही और शुरू में Facebook के कंपनी हुआ करती थी Facebook ने बाद में Facebook मेसेज़िस शुरू किया उसके बाद Facebook ने Instagram को अक्वाइर किया WhatsApp को एक्वाइर किया फिर Twitter का राइवल एक thread create किया फिर एक real वाद section स्टार्ट किया Facebook के अंदर और उसके बाद Oculus और Reality Lab स्टार्ट किया जब इतनी सारी कंपनी थी तो इन्होंने Meta बना के Meta को इसकी top most company बना लिया बाग की सारी जो companies है इसकी sub unit बन चुकी है ठीक उसी तरह है जैसे हम Google समझते हैं Google अब Google नहीं रही असल में Alphabet वो parent company है जिसके अंदर Google ठीक है आपके Google आपका पिक्सल आ गया जो भी Google के प्रड़क्स है सब Alphabet के अंदर आते हैं उसी प्रकार Meta इसकी parent company है जिसके अलगले component आते हैं तो हो सकता है कि केवल आप Instagram चलाते हैं और आपको Facebook क Instagram ना चलाते हैं कई लोग केवल WhatsApp पे रिलाई करते हैं messaging के लिए वो Facebook Instagram यूज नहीं करते हैं और वो समझते हैं कि WhatsApp पे मैं काम करा हूँ तो मेरा data हो सकता है जो भी चीज़े information है वो WhatsApp के पास है लेकिन 2021 में एक update आता है जिसमे WhatsApp बड़े प्यार से एक system add करती है कि जो आपका data ह है वो meta अपने बाकी platform जैसे Facebook या Instagram के साथ भी share कर सकेगी इसके बाद यहीं आपकी contact की details जो है जो अभी तक सिर्फ WhatsApp के पास थी imagine करिए WhatsApp को आप contact का detail देते क्यों हो इसके देते हो कि मानला आपको किसी को message करना है तो वो WhatsApp के है या नहीं कैसे पता लगेगा इसके लिए WhatsApp को आपके contact का access चाहिए होता है आपकी list का कि कि किस-किस number को आपने save कर रखा है उसको scan का tag है था हाँ ये लोग online है या ये लोग अभ या तकि Facebook को पता लग जा अच्छा इस वेक्ति का ये number है या इस वेक्ति का ये नाम है या इसकी ये profile photo है तो उन तरह की चीजों से होता ये है कि जो आपको दिखाया गया कि मैं WhatsApp यूज कर रहे हो पर उसका फाइदा इनकी बाकी apps भी ले पाएंगी जो एक तरह से गलग तर जाएगा और कई जीज़ें जो आप देना भी नहीं चालते हैं Facebook को Facebook को मिल चुकी है और ये सब हो क्यों रहा है क्योंकि ये सब ओन करती है एक ही company meta तो CCI ने लगाया इनके उपर fine तो देखिए ये ऐसे कुछ आपको policy terms revise करने हो कहा जाता है आप normally continue करते हो और accept कर ले तो ये पहुंचा Competition Commission of India के पास अब Competition Commission of India क्या है तो Competition Commission of India एक statutory body है जो 2002 से चल रही है इसका काम है ये करना ये देखना कि कोई company competition के खिलाफ कोई करम न उठा है मालो Google या फिर Apple की बात कर लो या even Meta की बात कर लो ये ऐसे platform है जिनका बहुत ज़रा प्रभाव है अपने customers consumers users के उपर तो अगर वो ऐसा system start करने कि मेरी Google की service use करनी है तो आपको मेरा Google का ही laptop लेना पड़ेगा तो क्या सही है एपल बोले अगर मेरा smartphone चलाना है तो जितने भी apps मेरे ही चलाने पड़ेंगे किसी और की app चलेंगे नहीं तो वो गलत है तो ऐसे चीजों को रोकने के लिए ऐसी practices को रोकन आ गया था 2022 में उसके तहर्ट CCI को खड़ा किया गया था CCI में मुख्यूरूप से इंडियन बिजनस्मेंट जो होते हैं जो private sector वो भी involved रहता है इनका काम है competition को promote करना competition जब बढ़ता है तो कीमती गिरती है अगर एक ही mobile company होगी किसी market में तो टेलेकॉम के दाम आसमान में हो ताकि एक दूसरी खेलाफ कुछ करना प्रेडिटर्वी प्रैसिंग जैसी चीजों को रोकने की कोशिश कि दाम को जान बुझ के इतना घटा दो कि सामने वाला बरबाद हो जाए ठीक है मालो आप आलू बेचते हो आलू की दुकान है आपकी सामने रिलाइंस की दुकान भी आलू बेचने वाली खुल जाए उन्हें पता है कि मार्केट में और खेतों से आलू जो आ रहा है वो 10 रूपे किलो कीमत आ रही है केवल आलू के उत्पादन में लेकिन बोलेंगे नहीं बहुत बेचने वाला हूँ आप 12 रूपे बेच रहे हो वो दू रूपे बेच रहे तब इस मार्केट में बज़िया केवल ये आलू वाला और ये जो पहले 2 रूपे में बेचता था पहले उसको 8 रूपे करेगा दाम बढ़ा की फिर उस आलू को वो 15 रूपे बेचना स्टार्ट करेगा तब तो पहले आप थे जो 12 रूपे में इसको बेच रहे थे अब ये ये पैनल्टी ठोकी है मेटा के उपर की भाई साब आपका काम बहुत गलत है 200 करोड से उपर का आप पहले फाइन पे करो ये जो आपकी प्रिविसी पॉलिसी है इस प्रिविसी पॉलिसी में आपने बिना अपने कस्टेमर्स को अपने कंजूमर्स को बताए हुए कि भाई जो डेटा है उसका आप किस तरे use करोगए हाला कि उजने बोला कि अभी जो अपिल की है उसमें में अनुदी इंटेग्रेशन की वजए से लेकिन काहनी एक ये कि में इतना बड़ा प्रिटांग जिसके ब्रॉड़क्स है हर कोई हर पॉड़्ेट्क्स ये अजbaj से हुई नह कर रहा यह messenger इनके use नहीं कर रहा तो मैं क्यों अपना data इन बाकी apps को देना prefer करोंगा, whatsapp चलाना आज तो इंसान की मजबूरी हो गई है इंडिया में क्योंकि हर कोई whatsapp पर है, तो इसलिए meta अपनी जो monopoly है instant messaging में देखिए, whatsapp is an example of instant messaging, इस पे क्या होता है, इस पे आपके इबल message ही करते हो, ऐसा तो है कि नहीं, वीडियो चलता है, या आप social media के तरह कुछ काम कर रहा है, बागी जो आपका Instagram है, या Facebook है, या प्रॉपर social media है, यहाँ आपके पास contact है या नहीं, friendship request भेज सकते हो, follow कर सकते हो, music, video, सब कुछ, वो instant messaging का option उनमें भी है, उनके अपने messengers है, लेकिन मुख्य रूप से काम किया है उनका social media interaction तो इसलिए कुछ लोग जो उससे बचना चाहते है वहाँ नहीं जाते है, WhatsApp यूज करते हैं लेकिन WhatsApp पर अब ये data अगर Facebook को बिल जागा, तो कितना खतरनाक हो सकता ये आपकी safety के लिए, आपकी privacy के लिए इसलिए, CCI ने कहा ये बिल्कुल नहीं चलने वाला है, और ये conflict dispute काफी समय से चला आ रहा है, जनर्वी 2021 में ही ये update आई उसके बाद CCI ने एक investigation के नहीं नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते, CCI की authority है करने की, फिर ये Supreme Court गए, 2025 में Supreme Court ने भी इनकी अपिल को खालिज कर दिया, कहा नहीं भी CCI investigate कर सकता है, और November 18 तारिक को CCI ने इनकी उपर 25.4 million dollar का एक penalty लगाया है और बोला है कि आप अपना data बाकी Meta की companies को नहीं बेच सकते इस तरह से उनको नहीं दे सकते, अब कहां नहीं ये बेने कि इनको data चाहिए क्यों, आपने अकसर देखा होगा कि आप कुछ बात कर रहे हो, आपको लगगा भाई साब phone को पता कैसे चल गया, कुछ चीज आपने सर्च करी, मालो WhatsApp पर कुछ आपने सर्च किया, WhatsApp पर क्या ही सर्च करें कि मालो अपने Facebook पर कुछ सर्च किया उसके बार आप Instagram पर जागा, आपको वही एड दिखने लगएगा, क्योंकि कि वो data इदोने शेर कर दिया, इस बंदे को ये चीज चाहिए या जो भी इनके platform है कहीं भी आप जो, आपको वही एड दिखने लगेंगे तो वो आपका use current data advertisers को बेचने के लिए, तो आप जहां भी जहां आपको वही दिखना स्टार्ट हो जाएगा, तो इनको आप CCI ने काए कि भाही पहले तो ये काम बंद करो privacy policy change करो, अपना data बाकी meta-owned apps को बेचना बंद करो और कहा है कि यतना तो पहले fine पे करो, 25 million dollar का और meta ने अब गाए कि नहीं हम जाएंगे CCI के decision के खिलाफ हम appeal करेंगे और हमें नहीं लग रहा कि सही है ये तो आपको क्या लगता है, क्या ये meta का जो कारणामा ये सही है और देखो ना, जो app है जिसे WhatsApp, WhatsApp तो पहले इनकी थी भी नहीं WhatsApp थी भी नहीं meta की, WhatsApp एक अलग company थी, Facebook ने इसको 19 billion dollars में 2014 में खरीद के integrate किया था, WhatsApp पहले एक ऐसी company थी जो कोई पैसा नहीं लेती थी, joining fees अभी भी नहीं लेती, और इन पे कोई ads नहीं आता था, zero ads, जब ये deal final हुई थी, वादा क्यों आ गया था, कि इसके digital advertisement नहीं होगा, लेकिन बाद में Facebook खुद meta बन चुकी है, meta parent company है, और ये अपनी policies को बदल रहे है, इसके अलावा, ये जब काम करना में कर रहे हैं, जहाँ पर consumer interest के खिलास चीज़े हो, लोगों को धोका दड़ी का, एक तरे का, एक तरे का ये example है, जैसे कैसे आपका data आपको बिना पूछे, महाँ जगे फ्लाया जा रहा है, पर meta ये कह सकता है, कि आपसे पूछा गया, आपने accept किया, तब ही data दिया जा रहा है बाखी लोगों को, पर क्या किसी विक्ति के पास ये option है, क्या किसी को awareness भी है कि वो हो गया रहा है, कितने लोग इसको use करें, कई लोग तो पढ़ भी नहीं सकते क्या बात हो रही है, technicalities उन्हें नहीं पता, तो इसलिए जो एक कदम उठाया जा रहा है, हम सब के नुकसान के लिए हो सकता है, तो CCI का उठायावा एक अच्छा कदम है, आप बते कमेंट बाक्स में क्या आपको लग रहा है, कि जहां आपको proper classes मिलें, जहां आप ढंग से एक जगए organized तरीके से चीज़ों को रख पाएं, तो आपके लिए उपलब्द है 2025 की अगर आप aspirant है तो प्रहार जो एक English या Hindi का बैच है Titan जो English का बैच है 2026 के लिए फिर Titan है आपके बास English में और संकल्प है, English या Hindi में इसमें आपको क्या मिलता है, इसमें आपको मिलती है, highest quality of classes with the best faculty, GS की classes होंगी, live बाद मुन का recorded session भी आपको अपने platform पर मिल जाएगा आपको daily MCQs मिलेंगे, means के, prelims के आपको C-set की classes दी जाएगी आपको GS की e-books दी जाएगी, जो पूरी तरह comprehensive है, उसके बाद आपको कहीं और भटकने की ज़रुवरत नहीं, one stop solution होगा आपके लिए और ये सब आपको मिल रहा है केवल 7,900 इन्यानमे रुपे में यहीं से start है courses, admissions अभी open है अगर आपको support चाहिए, preparation में तो आपके लिए उपलब ध्याव, बहुत ही किफाहिती कीमत होगा अपने घर बैठे दयारी करिए और अपने आपको organize रखिए, अपने प्रप्रप्रिशन को boost करिए यह था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बताइए, meta को लेकर आपके क्या views है, क्या सही है या गलत है thanks for watching, keep on watching, ग्यानकोश and have a nice day